वेलकम फ्रेंड, आज का टॉपिक है LADDER से रिलेटेड, ठीक ना। ये LADDER का सिंपल प्रॉब्लम है, ये अक्सर मैक्सिमम एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ठीक ना। देखिए ये जो क्वेश्चन है ये कह रहा है a uniform ladder of length 3.25 metre and weighing मतलब weighing 250 newton is placed is placed against a smooth vertical wall with its lower end 1.25 meter from the wall. Okay, ये बोल रहा है एक ये हमारा LADDER है, ये 3.25 मीटर का और ये एक स्मूथ सरफेस के अक्रॉस ये लीनिंग है। ओके, तो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन यहाँ पे जो बॉटम में है, ये कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन यहाँ देखिए, coefficient of friction between ladder and the floor, ladder and the floor ये हमारा 0.3 है। ये हमारा क्लियर हो गया। What is the frictional force acting on the ladder at the point of contact between the ladder and the floor? यहाँ पे frictional force हमारा क्या काम कर रहा है। ओके, देखिए न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल का जो मेन जो क्वेश्चन है हमारा इतना है। ओके, ये मैंने आपको अच्छे से यहाँ पे स्प्लिटिंग करके शो किया हुआ है ताकि आपको अच्छे से ड्राइंग दिखे तो आपका ये क्वेश्चन क्लियर हो जाए। ओके, देखिए कोई भी अगर यहाँ पे LADDER है तो उस पर एक देखिए यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन होगा, तो नॉर्मल रिएक्शन हमारा फ्लोर के कारण फ्लोर पे हमारा आर एफ हो गया। ओके, अगेन क्योंकि ये देखिए ये जो हमारा जो लीनिंग होता है, कोई भी LADDER लीन करता है तो वह स्लाइड करता है बॉटम साइड। ओके, तो ये हमारा ये कुछ LADDER इधर स्लाइड करेगा और ये हमारा नीचे स्लाइड करेगा। अगर, अगर हमारा ये हमारा इधर स्लाइड करता है तो हमारा फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इसका अपोजिट होगा, तो अपोजिट हमारा फोर्स ऑफ फ्रिक्शन यहाँ दिखा दिया गया है। ओके, ये हमारा फोर्स ऑफ फ्रिक्शन समझिए यहाँ पे है, तो इसको नाम दे देते हैं एफ एफ। ओके, तो हमारा और देखिए नेक्स्ट हमारा जो है, अगर एक LADDER है तो उसका कुछ वेट है तो हमेशा उसको नोटेशन का जो हमारा ये होता है उसको नोटेट करते नो, नोट करते हैं, उसका नोटेशन का रूल होता है, हम लोग उसको मिड पॉइंट्स हम लोग शो करते हैं। तो मिड पॉइंट्स हमारा ये हो गया, इस LADDER का वेट है 250 न्यूटन। ओके, ये हमारा क्लियर हो गया। अब हम लोग इसको क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या और आगे कर सकते हैं। इसमें देखिए इसको कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोग को क्या, हम लोग को गिवन लिखना चाहिए, क्योंकि बार बार क्वेश्चन देखने से हमारा जो हमारा टाइम है वो वेस्ट होता है। ओके, तो हम लोग गिवन में जाते हैं और गिवन में देखते हैं हमारा क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है। ओके, तो देखिए ये गिवन है, ये हमारा लेंथ कितना दिया हुआ है, लेंथ दिया हुआ है 3.25 मीटर। ओके, हमारा वेट कितना दिया हुआ है, वेट दिया हुआ है LADDER का ये वेट है 250 न्यूटन। ये हमारा क्लियर हो गया। अगेन जो है हमारा जो ये डिस्टेंस है 1.2 मीटर, 2.5 मीटर दिया हुआ है फ्रॉम द लोअर एंड, यहाँ से यहाँ तक हमारा 1.25 मीटर दिया हुआ, ये हमारा क्लियर हो गया। Coefficient of friction between the leader and ladder and the floor हमारा है, यहाँ से यहाँ हमारा कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, तो ये हमारा कुछ इसको यूँ लिखते हैं 0.3 है हमारा। ओके, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन ये हमारा डायमेंशन लेस होता है, इसलिए इसे कुछ डायमेंशन हम लोग नहीं लिखे हैं। ओके, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन हमारा क्या होता है, फ्रिक्शनल जो, जो frictional force हमारा है ये हमारा पूछ रहा है हम लोग को निकालना है, तो ये हम लोग कुछ ऐसा लिखते हैं। ओके, हमारा क्लियर हो गया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए हम लोग जब रिजॉल्व करते हैं, रिजॉल्व करने पर हम लोग क्या कर देखेंगे कि यहाँ पे 3.25 मीटर दिया हुआ है, तो यहाँ पे देखेंगे सब बॉटम में हमारा स्प्लिट किया हुआ है 250 न्यूटन। ओके, तो यहाँ देखिए हमारा हॉरिजॉन्टल जो सॉरी हमारा जो वर्टिकल में हमारा दो फोर्सेस है, एक ये फोर्सेस एक ये फोर्सेस। ओके, तो sum of forces in opposite direction in in vertical plane ये हमारा होता है जीरो। ओके, तो हमारा सम ऑफ देखिए यहाँ पे क्या होगा, हम लोग क्या करते हैं तो हमारा इसको लिख सकते हैं आर एफ, आर एफ लिख सकते हैं, आर एफ इजकल टू ये हज़ार हमारा जो दिया हुआ है वेट ये हमारा है 250, तो हमारा ये इक्वेशन हो गया। अगेन हम लोग सेकंड देखते हैं, ये हम लोग हॉरिजॉन्टल में देखते हैं, ये वर्टिकल हमारा हो गया, हॉरिजॉन्टल में देखते हैं ये हमारा कुछ ये दिया हुआ है, सॉरी ये हमारा कुछ ये हमारा ये वर्टिकल में हो गया। अगेन हम लोग क्या देखेंगे, हम लोग का ये हो गया इतना दिया हुआ है, हम लोग का ये हॉरिजॉन्टल में हम लोग का एफ एफ निकालना है, तो हम लोग क्या करेंगे, और अदर कोई फोर्सेस नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, मोमेंट निकालेंगे, मोमेंट अक्रॉस बी। तो मोमेंट अक्रॉस बी क्या होता है, मोमेंट हमेशा होता है perpendicular force into distance. Okay, जैसे अगर हम यहाँ पर अगर फोर्स एक्ट करता है, जैसे यहाँ पर अगर हम फोर्स एक्ट करता है तो इसका ये वाला हम लोग निकालते हैं और मल्टीप्लाई करते हैं। ओके, तो मोमेंट अक्रॉस हम लोग लेंगे किसके, बी, तो बी के अक्रॉस लेंगे तो हमारा देखिए ये हमारा दिया हुआ डिस्टेंस ये दिया हुआ, तो ये अगर ये डिस्टेंस निकालें तो आगे हम लोग को आसानी होगा। तो in triangle, in triangle A B C, in triangle A B C, A B C हम लोग पाइथागोरस थ्योरम से निकाल सकते हैं। बी सी क्या होगा, बी सी होगा हमारा हाइपोटेनस, हाइपोटेनस कितना है three point two five metre square minus ये हमारा है one point two five metre, one point two five metre, इसको हम लोग स्क्वायर कर देते हैं तो ये हमारा कुछ आएगा, कैलकुलेट करने पर ये हमारा आएगा three point zero metre. Okay, again हम लोग क्या करते हैं, इसका हम लोग मोमेंट निकालेंगे अक्रॉस ए, तो taking moment across A, taking moment, taking moment, taking moment at A, sorry at B, okay, and equate करेंगे उसका वर्टिकल के साथ। देखिए क्या है, अगर मोमेंट इस पर अगर हम लोग मोमेंट निकालते हैं तो देखिए यहाँ पे हम लोग क्या है, एफ ऑफ एफ है, तो एफ ऑफ ए इसका हॉरिजॉन्टल क्या होगा, F of A perpendicular force है तो इसका हॉरिजॉन्टल ये होगा। ओके, तो एफ ऑफ एफ हम लोग ये लिख सकते हैं, एफ ऑफ एफ इंटू आपका थ्री लिख सकते हैं, थ्री होगा तो इतना हो गया। अगेन इसको हम लोग क्या करते हैं, ये आर एफ है, आर एफ हो गया तो आर एफ हो गया, आर एफ को हमको इधर इंटू कर सकते हैं, ये परपेंडिकुलर फोर्स है, ये परपेंडिकुलर किसके परपेंडिकुलर है, तो इसके परपेंडिकुलर है, इसके परपेंडिकुलर कितना है 1.25 है, ये हमारा ये दिया हुआ, इसका ये हो गया। ओके, ये परपेंडिकुलर इंटू ये डिस्टेंस हो गया। ओके, आपका ये क्लियर हो गया। अगेन हम लोग देखिए, हम लोग सॉरी हम लोग देखेंगे, देखिए अगर हम लोग इसको पॉजिटिव लिए हैं तो इसको हम लोग को नेगेटिव लिखेगा लेना पड़ेगा क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में है। तो देखिए ये अपोजिट सॉरी ये हमारा इस डायरेक्शन में, ये हमारा इस डायरेक्शन में, ओके अपोजिट डायरेक्शन में है। तो अगर इसका हम लोग पॉजिटिव लिया तो इसको नेगेटिव लेना पड़ेगा, तो नेगेटिव हम लोग ले लेते हैं इसको, तो two fifty, two fifty into हम लोग का यहाँ से कितना होगा, तो 1.25 का हाफ हो जाएगा, 1.25 बाई हाफ हो जाएगा।
इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। इसको हम लोग कुछ ऐसा लिख सकते हैं F F F into three, तो ये हो जाएगा हमारा one point two five R F हमारा दिया हुआ, यहाँ देखिए आर एफ इक्वेशन वन से ये हमारा टू फिफ्टी है तो टू फिफ्टी लिख दिए, और इधर हो गया हमारा टू फिफ्टी इंटू, इसको हम लोग लिखेंगे, इसको डिवाइड करेंगे तो सिक्स पॉइंट हमारा कुछ ऐसा आएगा। ओके, ये हमारा हो गया। अगर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारा सॉल्व करने पर ये आएगा one fifty six point two. Okay, तो अगेन हम लोग क्या करेंगे, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन हमारा क्या होगा, ये हमारा हो जाएगा one fifty six point two by हमारा थ्री हो जाएगा, ये थ्री इधर आ जाएगा। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ये हमारा fifty one sorry fifty two point one newton आएगा। ओके, ये आपका सॉल्व हो गया। तो होप कि आपको ये समझ में आया हो। ये काफ़ी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, ये अक्सर बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, इसको आप लोग ध्यान से देखिए। बहुत ईजी है, LADDER PROBLEM बहुत ईजी होता है और अक्सर अक्सर सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं।